दोस्तों अगर आपके पास एक Android TV या Android TV बॉक्स है, लोकल से लोकल है, सस्ता से सस्ता है, तो दोस्तों आज हम आपको बताएंगे क्या इसमें Jio TV चल पाएगा या नहीं चल पाएगा। साथ ही दोस्तों हम आपको चलाने के भी तरीके बतलाने वाले हैं। तो आप इस वीडियो को देख रहे हैं sahil tech TV YouTube channel पर। इस वीडियो को दोस्तों कीजिएगा लाइक और चैनल पे आप हमारे नए हैं चैनल को जरूर कीजिएगा subscribe. चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तों। दोस्तों जैसा कि आप सबको मालूम है कि हम कम पैसों के चक्कर में सस्ता सामान लेके चले आते हैं मार्केट से, मगर दोस्तों प्रॉब्लम कहाँ फंस जाती है? प्रॉब्लम फंसती है दोस्तों जब जब तब जब दोस्तों हमारे बॉक्स में जो हम चाहते हैं वो नहीं हो पाता है। जैसे कि दोस्तों बहुत सारे दर्शक चाहते हैं कि उनके बॉक्स में जियो डीटीएच चले, Jio TV चैनल देखें। Jio DTH Jio TV channel कैसे चलता है दोस्तों? जियो डीटीएच Jio TV एक एकमात्र ऐसा ऐप है और इसके साथ में और भी बहुत सारे ऐप्स हैं, वो अगर आपके बॉक्स में सपोर्ट करते हैं तो चल जाता है, लेकिन दोस्तों डायरेक्ट सपोर्ट नहीं करता। डायरेक्ट एपीके कुछ आते हैं जो कि दोस्तों एपीके मैं नहीं कहूंगा कि आप इंस्टॉल कीजिएगा। जो भी ऐप इंस्टॉल कीजिए आप गूगल प्ले स्टोर से इंस्टॉल कीजिए। अगर आप एपीके इंस्टॉल करते हैं तो दोस्तों उसमें वायरस होता है, आपका सिस्टम, आपका टीवी बॉक्स, आपका टीवी खराब हो सकता है। तो एपीके तो मत इस्तेमाल कीजिएगा। और जब आप एपीके इंस्टॉल कर लेते हैं तो आपको कीबोर्ड और माउस लगाना होता है और उसके अलावा आपके पास कोई दूसरा चा, चारा नहीं होता है जिससे आप चला पावें अपने टीवी में Jio TV. मगर दोस्तों आज हम आपको जो बताएंगे उसके जरिए दोस्तों सिर्फ और सिर्फ आप अपने रिमोट से ही पूरा कंट्रोल कर पाएंगे और पूरी अच्छी तरीके से आप चला पाएंगे Jio TV को। तो दोस्तों हम आपको बताते चलें, आपके Android TV बॉक्स में पहले से ऑलरेडी केडी नाम से या दोस्तों कोडी नाम से या दोस्तों किसी और नाम से एप्लीकेशन होगी, उस एप्लीकेशन में ही आपको सारा काम करना है। कुछ सेटिंग्स मैं आपको यहाँ पर मुंह जबानी बताऊंगा, उसके हिसाब से आपको करना होगा, कर लीजिएगा। सबसे पहले आप वाईफाई अपने बॉक्स का कनेक्ट कर लें या आप अपने टीवी का कनेक्ट कर लें। अगर आप ब्रॉडबैंड चलाते हैं तो ब्रॉडबैंड ब्रॉडबैंड का पासवर्ड और यूजर आ जाएगा सामने और पासवर्ड आप डाल लीजिएगा। जैसे मेरा एयरटेल साहिल फोर जी आया है तो हमने इसमें कनेक्ट कर रखा है पहले से। उसके बाद से दोस्तों कनेक्ट कर लीजिए, या तो आप मोबाइल का हॉटस्पॉट ऑन करके आप कर सकते हैं। तो दोस्तों हम आपको बताते चलें, आपके पास अगर Android TV है, Android TV बॉक्स है, तो दोस्तों उसके लिए कोडी प्लेयर आपको इंस्टॉल करना होगा।
उसके सेटिंग्स वाले ऑप्शन में जब आप जाएंगे तो वहां पर आपको फाइल मैनेजर नाम से आपको एक सेक्शन मिल जाएगा। उस सेक्शन में जब जाएंगे दोस्तों तो वहां पर आपको एड सोर्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा। एड सोर्स के ऑप्शन पर जब आप क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपको एक बॉक्स में नन लिखा हुआ आपको नॉन लिखा हुआ आपको देखने को मिलेगा। जब आप रिमोट से ओके करेंगे तो वहां पे दोस्तों आपको एक कोड डालना होगा, कोड मैं आगे बताऊंगा। उसके बाद से दोस्तों आप नीचे उसको ओके कर देंगे, वो सेव हो जाएगा। उसके बाद से फिर नीचे आप आएंगे, नीचे देखेंगे एक पतली सी लाइन है, उस पर आपको क्लिक करके उसमें सिर्फ Jio TV लिखना होगा। दोस्तों इतना करने के बाद आपको बैक आ जाना है। उसके बाद से दोस्तों आप फिर सेटिंग में आएंगे। सेटिंग में आप फाइल मैनेजर के जस्ट बगल में एड ऑन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर दोस्तों आपको जो इंस्टॉल रिपोजिटरी पर आपको क्लिक करना है। वहां पर जब आप क्लिक करेंगे तो देखेंगे Jio TV आपको दिख रहा है। Jio TV पर आप जब क्लिक कर लेंगे उसके बाद से दोस्तों आपको फिर से अपने ऐप से बाहर आ जाना है, एग्जिट हो जाना है, फिर एग्जिट होकर फिर अंदर जाना है और उसके बाद से आपको फिर सेटिंग में जाकर एड ऑन में जाकर रिपोजिटरी पर क्लिक करने के बाद टोवालान सेलेक्ट करना होगा और वहां पर दोस्तों आप देखेंगे इंस्टॉल हो जाएगा, आपका अपडेट हो जाएगा। फिर आप सेटिंग के नीचे वाली लाइन में एड ऑन लिखा होगा, वहां पर आप जाएंगे, Jio TV पर जब आप क्लिक करेंगे आपके पास Jio TV ओपन हो जाएगा। अब किसी चैनल पर जब आप क्लिक करेंगे तो आपने जो सब्सक्रिप्शन प्लान ले रखा है, यानी अगर आपके पास जियो का मोबाइल नंबर, उससे आपको वेरीफाई करना होगा और आपका नंबर पे से ओटीपी जाएगा और आपका जो है Jio TV चालू हो जाएगा ओटीपी वेरीफाई करने के बाद। तो दोस्तों ये छोटी सी अपडेट थी जिसके माध्यम से आप अपने चाहे कि कैसा भी आपके पास Android TV हो, Android TV बॉक्स हो, उसमें आप आसानी के साथ इंस्टॉल करके कोडी कोडी ऐप को गूगल प्ले स्टोर से आप आसानी के साथ Jio TV के माध्यम से देख सकते हैं। अब दोस्तों इसकी अधिक डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी हमारी वेबसाइट, वहां पर आपको लिंक मिल जाएगा और वहां पे हमारी वेबसाइट मिल जाएगी और उस वेबसाइट पे आर्टिकल है, आर्टिकल को पढ़कर आप और अच्छी तरीके से समझ सकते हैं। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप सबको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।